Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel Smart Study. We are going to start 30 days challenge of spoken English. Uh, इस चैलेंज में हम 30 डेज क्लासेस शूट करेंगे for English speaking and writing skills के लिए। और अगर आप ये रेगुलरली क्लासेस अटेंड करेंगे और इसमें जो टिप्स एंड ट्रिक्स बताए जाएंगे आप उनको फॉलो करेंगे तो श्योरली आपकी spoken English as well as जो राइटिंग इंग्लिश की स्किल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएंगी। Today is class one and we are discuss in this class present simple tense. आज की क्लास में मैं आपको सिंपल प्रेजेंट जो टेंस होते हैं uh, उसकी डेफिनेशन, फॉर्मुलेशन और एग्जाम्पल सारी बताऊंगी। हम आज की क्लास में टोटली जो प्रेजेंट टेंसेज हैं ना उनको डिस्कस करेंगे, चाहे वो कॉन्टीन्यूस हो, चाहे वो इंट्रोगेटिव हो, चाहे वो नेगेटिव हो, यानी कि सारी बात जो होगी वो सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में होगी। प्रेजेंट सिंपल टेंस कहते किसको हैं? प्रेजेंट का मतलब है हाल, जो जो प्रेजेंट है हमारा हाल है, जो आज की बात होगी या आज के दिन में जो हमने किया है या आज के डेट में जो बात चल रही है वो है प्रेजेंट, यानी कि हाल। जो सेंटेंसेस हमारे हाल के बारे में बताते हैं, हमारे हाल की सिचुएशन या जो हम आज के दौर में काम कर रहे हैं, आज के दिन में जो हम काम कर रहे हैं, लाइक जैसे अली स्कूल जाता है, बच्चे इस पार्क में खेलते हैं, इस तरह जो आज की बात हो रही है वो प्रेजेंट सिंपल टेंस कहलाते हैं। उर्दू में हम इसकी किस तरह से आइडेंटिफिकेशन करेंगे कि किस के टेंस किस तरह से होते हैं। जिन टेंसेस के लास्ट में ता है, ती है, ते है आते हैं वो होते हैं प्रेजेंट सिंपल टेंस, यानी कि हाल के टेंसेस। जैसे अम्मी खाना बनाती हैं तो ती है आता है लास्ट में। और इंग्लिश में इसकी identification कैसी होगी, इस टेंस के, के अंदर हेल्पिंग वर्ब यूज होता है इज एम आर। जिस जिन टेंसेस में इज एम आर आएगा वो होंगे present tenses. Okay, definition. We use the simple present tense when an action is happening right now or when it happens regularly. अब इसमें भी यही बता रहा है कि जो एक्शन यानी कि जो काम रेगुलर होते हैं, हम रेगुलर बेसिस पे करते हैं या, या जो आज की डेट में हो रहे हैं वो कहलाते हैं सिंपल टेंस। जैसे मैं स्कूल जाती हूँ, मैं होमवर्क करती हूँ, इस तरह जो आज की सिचुएशन में हम काम कर रहे हैं, कभी करते हैं कभी नहीं करते, ज़रूरी नहीं कि हम वो काम रोज़ करते हैं, लेकिन जो हम आज की डेट में काम कर रहे हैं वो होते हैं प्रेजेंट टेंसेस। इसके फॉर्मूला देखते हैं कैसे बनते हैं। फॉर्मुलेशन, जो सिंपल टेंस होगा उसमें सब्जेक्ट आता है, देन वर्ब, वर्ब के साथ हम एस या ई एस का इजाफा करते हैं, ठीक, then object. Negative tense, negative यानी कि मनफी फिकरात जो ना के बारे में बात करते हैं, जैसे अम्मी खाना नहीं पकाती हैं, बच्चे पार्क में नहीं खेलते हैं। जिन टेंसेस में ना के बारे में बात होती है, मनफी फिकरात होते हैं, वो नेगेटिव टेंस कहलाते हैं। इसमें पहले आएगा सब्जेक्ट प्लस डू नॉट या डज नॉट। अब ही ही और शी और इट के साथ आएगा डज नॉट और बाकी दे वी वगैरह के साथ आएगा do not. They do not, We do not और he does not she does not ठीक है, इसमें डू या डज लगता है सब्जेक्ट के बाद। वो सब्जेक्ट की बात होती है कि सब्जेक्ट कौन सा है। अगर सब्जेक्ट होगा ही she it तो उसके साथ डज नॉट लगेगा। और अगर दे और वी होगा और आई होगा तो उसके साथ डू नॉट लगेगा। ठीक है? देन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगेगी देन ऑब्जेक्ट लगेगा। इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव टेंसेस वो होते हैं जो क्वेश्चन वाले टेंसेस होते हैं जिसमें सवाल किया जाता है। जैसे क्या आप स्कूल जाते हो? क्या आपके अब्बू काम पर जाते हैं? क्या बच्चे पार्क में खेलते हैं? क्या अम्मी खाना बनाती हैं? तो जिन टेंसेस के शुरू में उर्दू में क्या आता है या इंग्लिश में डू या डज आता है, वो होते हैं इंट्रोगेटिव यानी कि इंट्रोगेटिव मीन्स क्वेश्चन वाले टेंसेस इसमें जहाँ जो डू और डज दरमियान में आया था नेगेटिव में, अब यही फ़र्स्ट में आ जाएगा, डू या does then subject then verb then object ठीक है? डू अब यहाँ पर यही बता रहे हैं कि डू जो है ना वो आई वी दे यू के साथ डू आएगा नेगेटिव में भी इंट्रोगेटिव में भी। लेकिन अगर हमारा सब्जेक्ट है ही शी इट उसके साथ हम आएँगे यूज़ करेंगे डज ही शी इट के साथ डू नहीं लगेगा और आई वी दे यू के साथ डू लगेगा, ठीक? इसके साथ डज नहीं लग सकता और इसके साथ डू नहीं लग सकता, ये आपने ख्याल रखना है। आई वी दे यू के साथ डू और ही शी इट के साथ डज। नेक्स्ट एग्जाम्पल्स देखते हैं। ये present indefinite सिंपल यानी कि present indefinite सिंपल टेंस की एग्जाम्पल्स हैं। My son lives in London मेरा बेटा लंदन में रहता है। अब लिव फ़र्स्ट फॉर्म उसके साथ एस का एस का इजाफा किया, ठीक? देन है अली प्लेज क्रिकेट अली क्रिकेट खेलता है। प्ले के साथ एस एस लगाया वर्ब के साथ फ़र्स्ट फॉर्म के साथ एस इंक्लूड किया। Then he goes to school वो स्कूल जाता है। अगली एग्जांपल है शी सिंग्स वेरी वेल वो बहुत अच्छा गाती है। अब first sing she is subject sing first form है वर्ब की और उसके साथ हमने एस का जो है इंक्लूड किया एस एस ई आई एस लगता है ना तो एस का इजाफा किया very well object they speak English वो इंग्लिश बोलते हैं। We like to watch TV हम टीवी देखना पसंद करते हैं। वी सब्जेक्ट है like verb to watch like to watch verb है। वी वी सब्जेक्ट है वॉच वर्ब है और टीवी सब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट negative टेंस अब इसमें हम मनफी फिकरात देखते हैं जो ना के बारे में बात करते हैं, उसको बोलते हैं negative टेंस मनफी फिकरात। I do not like fruits मैं फ्रूट्स मैं फल नहीं पसंद करती हूँ। तो आई सब्जेक्ट है डू नॉट को हमने ऐड किया लाइक फ़र्स्ट फॉर्म ऑफ़ वर्ब है फ्रूट्स फल। I do not like fruits मैं फल नहीं पसंद करती हूँ। She does not feel good उसको अच्छा महसूस नहीं हो रहा है। अब देखें ही शी इट के साथ डज लगता है। तो यहाँ डज डज लगा, फिर नॉट फिर देन फील वर्ब की first form good object my son does not make his bed मेरा बेटा अपना जो बेड है, यानी कि बिस्तर है, वो नहीं बनाता है।
माई सन जो है वो सब्जेक्ट है, डज नॉट मनफी फिक्रों में लगेगा और make first form of verb है, his bed object. I do not play chess, मैं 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 चेस नहीं खेलती हूँ, शतरंज नहीं खेलती हूँ। We do not go to school, हम स्कूल नहीं जाते हैं। अब वी है तो उसके साथ डू नॉट लगा है, अगर ही she it होता तो उसके साथ डज लगता। Ali do not like to eat burger, Ali जो है बर्गर खाना नहीं पसंद करता है। Sara do not like this cartoon, Sara को जो है ये कार्टून नहीं पसंद। Nida do not go to the market, Nida market नहीं जाती है। अब ये सारे नेगेटिव हैं पर ये प्रेजेंट सिचुएशन को बता रहे हैं, तो ये प्रेजेंट नेगेटिव टेंसेज हुए। अब इसमें इंट्रोगेटिव टेंसेज की बात करेंगे। इंट्रोगेटिव टेंसेज जिसमें क्वेश्चन किया जाता है वो भी आज की सिचुएशन के बारे में, क्योंकि ये प्रेजेंट इंट्रोगेटिव टेंसेज हैं, यानी कि आज की सिचुएशन के बारे में क्वेश्चन करते हैं। जैसे like do you like to take tea, क्या आप चाय पीना पसंद करेंगे? Do you want to go for movie, क्या आप मूवी के लिए जाना आ, आ, क्या फिल्म देखने जाना पसंद करेंगे? अब देखिए इसमें डू शुरू में आ गया है, यू जो है सब्जेक्ट है, वॉन्ट टू गो, गो इसमें फर्स्ट फॉर्म है, मूवी ऑब्जेक्ट है। डू आई वॉच टेलीविजन, क्या मैं टीवी देखती हूँ? Do we read newspaper, क्या हम न्यूज़ अखबार पढ़ते हैं? Do they play football, क्या वो फुटबॉल खेलते हैं? डू देखे फर्स्ट में आ गया, दे सब्जेक्ट है, प्ले फर्स्ट फॉर्म है वर्ब की, फुटबॉल ऑब्जेक्ट है। डू यू लव स्विमिंग, क्या आपको तैरना पसंद है? Do students read their lesson, क्या स्टूडेंट जो है वो अपना लेसन पढ़ते हैं, अपना सबक पढ़ते हैं? डज ही टीच इंग्लिश, क्या वो इंग्लिश पढ़ाता है? Does she write a letter, क्या वो ख़त लिखती है? अब देखें ही और शी के साथ डज का यूज होगा, ठीक, और इट के साथ भी। Does it rain in morning, क्या सुबह बारिश होती, सुबह के टाइम बारिश होती है? तो ये सारे हमारे इंट्रोगेटिव टेंसेस थे जो प्रेजेंट सिचुएशन को जाहिर करते हैं। अब हम बात करेंगे प्रेजेंट continuous tenses के बारे में। प्रेजेंट continuous tenses कौन से होते हैं? प्रेजेंट continuous tenses वो होते हैं, present continuous tenses used to describe an action that is presently is going on. जो अभी प्रेजेंट सिचुएशन में आज के हम दौर में जो काम कर, जो मैंने काम कर लिया है वो तो होगा प्रेजेंट सिंपल टेंस, लेकिन अभी जो काम चल रहा है यानी कि जो जारी है, जो अभी एंड नहीं हुआ, वो होगा प्रेजेंट continuous टेंस। जैसे मैं खाना खा रही हूँ, सारा गाड़ी चला रही है, अम्मी खाना पका रही हैं, यानी कि जो काम अभी चल रहा है अभी वो एंड नहीं हुआ, तो वो होगा कॉन्टिन्यूस टेंस। कॉन्टिन्यूस कहते हैं उस चीज़ का जो चीज़ अभी चल रही है, कॉन्टिन्यू है, अभी वो एंड नहीं हुई, ठीक है। इसका फॉर्मूला होगा सब्जेक्ट Then helping verb इन सब में इज एम आर लगेंगे। फिर first form of verb first form of verb हम क्या ऐड करेंगे? I N G plus object ठीक है, इसमें अगर हमने negative tense बनाना हो तो subject is am are helping verb है, इसके साथ हम not add करेंगे then हम फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब ही ऐड करेंगे सब टेंसेस में प्लस I N G क्योंकि कंटिन्यूस टेंसेस में I N G आएगा प्लस ऑब्जेक्ट और अगर हमने इसी में कंटिन्यूस में हमने क्वेश्चन वाला टेंस बनाना हो तो हम is M R को शुरू में ले आएंगे, हेल्पिंग वर्ब शुरू में आ जाएगा, फिर सब्जेक्ट उसके बाद आएगा, फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, इन सब में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगी। लेकिन ये फर्क है प्रेजेंट में सिर्फ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगती है और सिंपल के बाद अगर हम कंटिन्यूस बनाते हैं तो I N G इसमें ऐड होता है प्लस ऑब्जेक्ट। अब मैं आपको इसकी एग्जाम्पल्स दिखाती हूँ ताकि आपको जरा ईजी समझ आ जाए। Present continuous examples. Sara is cooking food, Sara खाना बना रही है। अब कुक तो होता है फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, उसके साथ हमने क्या ऐड किया है? I N G. I N G यानी कि अभी बन रहा है, काम चल रहा है, अभी एंड नहीं हुआ। Sara is cooking food, Sara खाना पका रही है। Ali is playing in the park, Ali park में खेल रहा है। Nida is reading the book, Nida किताब पढ़ रही है। My father is driving the car, मेरे मेरे अब्बू कार चला रहे हैं। She is doing homework, वो अपना स्कूल का जो होमवर्क मिलता है वो काम कर रही है। They are going to the park, वो पार्क में जा रहे हैं। अब ये इन कामों में सब में देखें, cooking I N G, playing I N G, reading I N G, driving, इन सब में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ I N G add किया, यानी कि ये सब काम चल रहे हैं, अभी कोई काम एंड नहीं हुआ। That is why we say it present continuous tense. अब इसमें हम negative tense देखेंगे। Ali is not Ali is not doing his homework, Ali अपना होमवर्क नहीं कर रहा है। Sara is not playing guitar, Sara guitar नहीं बजा रही है। He is not coming school, वो स्कूल नहीं आ रहा है। She is not going to shopping, वो शॉपिंग पर नहीं जा रही है। They are not playing cricket, वो क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। अब इनमें भी ये सारे काम कॉन्टिन्यूस है लेकिन नॉट लग रहा है तो ये negative continuous tenses बन जाएंगे। नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव। अब हम कॉन्टिन्यूस में ही क्वेश्चन वाले फिक्रे देखेंगे। इंट्रोगेटिव होता है जिसमें क्वेश्चन किया जाता है। Are you cooking food, क्या तुम खाना पका रही हो। अब देखें आ, जो है हेल्पिंग वर्ब शुरू में आ गया, आर शुरू में आ गया, इसमें सब में जो है helping verb is am are शुरू में आ जाएंगे और I N G के साथ फर्स्ट फॉर्म इसी तरह ही रहेगी, फिर ये क्वेश्चन बन जाएंगे। Are you cooking food, क्या तुम खाना पका रही हो। Is she going to the picnic, क्या वो पिकनिक पर जा रही है। Are they going to Islamabad, क्या वो सब इस्लामाबाद जा रहे हैं। Is he playing the piano, क्या वो पियानो बजा रहा है। Are they playing in the park, क्या वो पार्क में खेल रहे हैं। अब ये बच्चों के बारे में बात हो रही है। आर शुरू में आ गया, दे सब्जेक्ट है, playing play first form of verb है, साथ I N G add किया है और पार्क ऑब्जेक्ट है हमारा। Are you going to school, क्या तुम स्कूल जा रही हो। Is he eating fruits, क्या वो फ्रूट्स खा रहा है। अब इन सब में क्वेश्चन हो रहा है लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन में हो रहा है, इसलिए प्रेजेंट कंटिन्यूस इंट्रोगेटिव tenses कहलाएंगे। इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है ख़त्म। Thanks for watching, please subscribe my channel, like and share. अल्लाह हाफिज़।